Hi friends, welcome back to my channel. तो आज की रेसिपी है राजमा और मटर। ये देखिए बड़े बड़े दाने हैं राजमा के, और हमने यहाँ पे थोड़ा सा मटर ले लिया है। तो राजमा और मटर बनाएँगे, मसाला मसाला राजमा और मटर बनाएँगे। तो आप लोग देखते रहिए कैसे बनता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ हमने राजमे को कुकर पे ले लिया है। अब हम इसमें दो चम्मच नमक इसमें डाल देंगे और सिर्फ दो सीटी लगाएँगे। ज़्यादा सीटी देने से ये राजमा जो है ये बहुत ही सॉफ्ट बन जाता है, तो हमें इतना सॉफ्ट नहीं खाना है, हमें थोड़ा थोड़ा हार्ड करके खाना है इसको। तो अभी चलिए इसको सीटी लगाते हैं। ये हो गया लॉक, और अभी हम इसे गैस पे चढ़ा देते हैं। तो ये है राजमा हो गया बॉयल। अब बनाते हैं इसको मसाले से। मसाले हमने यहाँ पे अदरक ले लिया है, इसको बारीक बारीक से काटेंगे। इसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा लहसुन और एक प्याज और यहाँ पर थोड़ा सा मिर्ची, तो इसको बारीक बारीक से काटना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे हमने कढ़ाई एक चढ़ा दिया है, इसमें हम बनाएँगे। अभी इसमें डालेंगे तेल। तो फ्रेंड्स, हम इससे रिफाइंड ऑयल से बनाएँगे, तो इसके लिए हम थोड़ी सी इसमें ऑयल डाल देते हैं, इतना हो जाएगा। तो पहले जीरा, इसके बाद लाल मिर्च और इसके बाद दो तेज पत्ता इसमें डाल देंगे। इसके बाद हम डालेंगे प्याज और इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ऑनियन हमारा फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। तो इसे भी हम दो मिनट तक ऐसे फ्राई कर लेंगे, अच्छी तरह से फ्राई करेंगे इसको। और हमेशा आप आँच कम करके इसको बनाइए, नहीं तो ये जल जाएगा, फिर टेस्ट में डिफरेंस आ जाएँगे। अदरक लहसुन अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अब हम डालेंगे इसमें धनिया पाउडर।
इसके बाद थोड़ी सी हल्दी और इसके बाद एक चम्मच जीरा। और इसके बाद हम डालेंगे इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च। ये ऑप्शनल है, ये कलर के लिए है, चाहे तो दे सकते हैं, नहीं तो आप लोग स्किप कर सकते हैं इसे। अब हम बॉयल किया हुआ राजमा इसमें डाल देंगे। अभी इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। बहुत ही अच्छी तरह से इसको अब हम फ्राई करेंगे। हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा पानी। अभी इसको ऐसे ही ढक के रख देते हैं। तो फ्रेंड्स, अच्छी तरह से पक चुका है। ये देखिए, इसने तेल भी छोड़ दिया है। तो अब हम इसमें जो इसका बॉयल किया हुआ बचा हुआ पानी है, अब हम इसमें ग्रेवी के लिए इसमें डाल देंगे। दस मिनट तक इसको दोबारा पकाएँगे। फ्रेंड, दस मिनट हो चुका है। ये देखिए हमारा राजमा भी हो। तो अब हम इसे रोटी के साथ सर्व करेंगे। आप लोग इसको चावल के साथ भी खा सकते हैं, लेकिन हमारे, हम आज इसे रोटी के साथ टेस्ट करेंगे। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें, ताकि आगे भी और अच्छी अच्छी वीडियो आपको मिलती रहे।